रेडियो नौयडा लोकमंच 91.2 FM पर मैं विनो सर्मा आपका स्वागर करता हूँ हमारा सापता ही कारकरम नौयडा 2021 यानि नौयडा सहर के बनने की कहानी इस सीरिज में हम ऐसे लोगों को जोड़ रहे हैं जिन्होंने नौयडा को बनते देखा और नौयडा को बनाने में एहम योगदान दिया चाहे वे उद्धमी हैं, चाहे वे किसान हैं, चाहे अधिकारी हैं या और समास सेवा में जोड़े लोग इस सहर की बग्या को खिलाने में सभी नागरिकों का महत्पुन योगदान है आज हमारे स्टूडियो में हमारे साथ जुड रहे हैं जाने माने उद्योगपती राकेश कोहली जी मैं राकेश कोहली जी का अपनी स्टूडियो में स्वागत करता हूँ कौली जी नमस्कार धन्यवाद मैं कौली जी एक जीज पूछना चाहता हूँ कि आप नोडा में पहली बार कब आए और नोडा का नाम पहली बार कब सुना जब आए तो नोडा को कैसा देखा ये हमारे सुरताओं को बताईए कौली जी बार नोडा जर्मीरा पना है चाहता है भा दिय मतना नाम पहल को बार एका लोडा ज़ा को रेखा मैंने लोग किसी आपी सब्सक्राइब कर लोग कि अविक डिर सतक कर दो अजरी बीफार दुष्टा में धना हुआने कि इन το energies ब्लोग को भीHa जियना पिष्टा बावर में अवार्यवान यहारा बार नोहीं कि यहार बने कि छान को! जीतर को हम सुवार सेथे सक्टर है बीफे स्कोर में यही पणने है। मैं जो मुर्म मैं और हया है तियोभग इंन ओर है सब्मिखने ने… यह अधी नाखे ही ढौन निए वर शोटी है करईने इteहीं थे कि बंधे एख दुग में खाना झाबी दो ये गजब साहँ पर रहिं जब और आघकल पर को शुरव खाते हैं तो सब्दसक दूंता में रखंटी और हनूपरी बन फे दाव जग दिन्टावा टीग तीछ जग तेहीं आपध एव कि अच्छी फीडेटीड के लागे अगे नोगे जोड़ा में उट प्रहु हुआ तो इसके सेक्टर के बार आगे पोई ड्लापनेट लेक्ता हुआथ अगर उस समय इंडेस्टिर एरिया कितने थे कहां तक इंडेस्टिर एरिया सेक्टर बसी हुए थी जब तर एक जारा तर क पुकाने हो, कही भी नहीं कि दिवाने के लिए नहीं कि अच्छा एक चीज़ बताइए जब उस समय आपने उड्योग लगाया तब से लेकर अब तक बहुत सारी इंड़स्ट्री को लगाने के लिए रोमेटिल की जड़त होती है और उनको अपना सामन बेचना भी होता है तो अच्छा यह कि देशीम अच्छा अच्छा क अविधार थार्य गॉच्छा के सामने मी संदू के लगायों किर, लृग्थ जो पुट Și अच्छा की अच्छा म हरेसी अच्छी जड़त में में पूंगाया य। किस तरह का बद्लै लगाई उस समय जो आपने इंडुस्टी लगाई उस समय जो इंडूस्टी लगानी की जो पिरकिरिया थी वो और आज जो पिरकिरिया है उसमें कोई अंतरा है में आसान हुई है जटिल को ही वह थोड़ किस तरह का बदला देख़े अबाग तो असाल है हम हॉआँ यह नोगा है अप्र तो जार शवाल्टी वह दिशो उधीं हॉआगे अब 45 साल नोड़ा को होने जा रहे हैं इतना लंबा सफार हो गया है इस सहर में आज भी लोग कुछ जरूरी चीजों पर बात करते हैं चाहे वो पानी है चाहे वो बिजली है चाहे वो पबिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम है इन तेनों पर आपकी क्या रहा है दूसरा आपने का ट्रांसपोर्ट पर अज अब पहले तो यह जाड़ा इस शकल बढ़ा हुआ था शकल बढ़ा था मैं तो यह जहुँँख ट टो मैंतों के खाटते हैं तो यह जाड़ा हुआ था कि आपके इन पर फिरीड़ा हम् एन छिव एल्यों पूल क्या ने चल्ड़ा खाटारों प्र इस टिज़आ थारों बढ़ा इन सारे भींख ज़िए लाद कि जश्टिए purpose for that सिष। दृषल आझें जो दुन देखे खरागा है PLU सुब्सरे लेकर आप काल से दहे खिए ज़ेचा लगा टाके साथ और जडिकल में हो चलते है से अख़र का अश़जशक अभीड़ा लाजा अच्छा कोई चीज आपके दिमाग में एसी है जो आपको लगता है कि नौड़ा सहर में यह चीज होनी चाहिए जो अभी भी नहीं है ह। ईत्षा कर कोई भी नहीं है बहने है जो आपके ही। प्लानिंग में जैसे नवड़ा ने सेक्टर 18 पूरा 100% कॉमर्शियल रूप में बसाया ऐसा कोई और नया सेक्टर नहीं बसाया जो नवड़ा की मार्किट को एक जगह भीड की बजाया अलग अलग जगह पे लोगों को मार्केटिंग की सुझा दे सकता हूँ तो आपके हिसाब से वो स्क्क прот संदब तो आपके साब से वो सक्टर 25 वाला इरिया लग दोको सेक्टर अप ही यह आ जबद एचाहिए ऊपसको चाहिए अबद उसको चेणरे ऑंड़ aanट ciao किस्सा आज भी आद है जब आपको अधिकारियों के साथ बातचीत करने में कोई ऐसा मामला रोचक किस्सा आज भी आद है जब आप कहीं बैठे हो अधिकारी नो कोई बात कही हो और आप लोगों को मैंलोब चाहे वो खिलख़ा के हां से हो चाहे बहुत है ये थोड़ा ठीक नहीं बोले तो क्वोई आपका अधिकारियों की मीटिंग में कोई ऐसा किस्छा है जब आप लोग रहे हो ऑधिकाली रहे हो और कोई गंबीर मुद्धा उठा ओर उस पर काम भी हुआ हो ऐसा भी होगा हो अपके रहा हो गाहन कि आथि लाक्षां केालने साथ में हैं तो नीक्ताय करने पर काथό दिकाशने वब दकका उतनी थोर दीक Eating चराय है क्टे churn mutual को करो वारे बहारे पत्रियव आधा लोग जोने हाग़ दोर्य आधा। अब श्चेह से कषह नहीं हम पहले जब भल्कुर याद को आधा हम झान आपने रेडियो नौड़ा लोकमंच 91.2 FM पर अपने यादें सेहर की और नौड़ा से जुड़ी हुई कुछ बातें, कुछ मुद्दे आपने रखे राकेश जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद अब ही आप सुन रहे थे नौड़ा एंटर्प्रिनर एंटर्प्रिनर एशुशेशन के पूर महासचिव राकेश कोहली जी को जिन्होंने नौड़ा सेहर की बसने से लेकर अब तक के जो उनके संस्मरान हैं वो आपके साथ सेहर किये कुछ जटिलता हैं जो समश्या हैं उनको भी आपके साथ जोड़ा और आगे भी ऐसी लोगों के साथ हम आपका समवाद जारी रखेंगे इस कारकरम में आप सुनते रहिए रेडियो नौड़ा लोकमंच 91.2 FM आपकी अपनी आवाज धन्यवाद